हेलो एवरीवन, आज के इस नए वीडियो पे स्वागत है। दोस्तों कैसे आप सब, मैं आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही कमाल का होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो आपका लिथियम आयन वाला बैटरी होता है 3.2 वोल्ट का और ये आपका 3.7 वोल्ट का मोबाइल का बैटरी होता है, तो इसको कैसे आप मोबाइल चार्जर से डायरेक्टली चार्ज कर सकते हैं। ऐसे तो आप चार्ज कीजिएगा तो बैटरी ख़राब हो जाएगा और फूल जाएगा कुछ ही दिन में, लेकिन मैं यहाँ पे बताऊंगा कैसे चार्ज कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो पूरा लास्ट तक देखना, तभी अच्छा से समझ पाइएगा, वरना समझ नहीं सकते हैं। तो गाइस बिना देर के चलिए वीडियो शुरू करते हैं। गाइस मोबाइल का बैटरी अलग से चार्ज करने के लिए आपको ये वाला चार्जर परचेज करना पड़ता है, लेकिन आपको मैं बताऊंगा कि ये चार्जर आपके पास नहीं है तो आप मोबाइल के बैटरी को कैसे चार्ज कर सकते हैं, वो भी मोबाइल चार्जर से। तो गाइस चलिए देखते हैं। तो ये आपका चार्जर दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको 5 वोल्ट मिलता है, 5 वोल्ट समथिंग में, मतलब 5 वोल्ट के करीब। तो यहाँ पे मैं लाइन दूंगा और आपको यहाँ पे वोल्टेज चेक करके दिखाऊंगा। इससे पहले यहाँ पे जो जो कंपोनेंट्स को मैं यूज करूँगा उसको पहले मैं यहाँ पे दिखा दूँ। तो यहाँ पे आपको डायोड दिखाई दे रहा है, जो यहाँ पे 4007, 4004 और 5399 भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पे छोटा वाला डायोड कोई भी यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस का यूज होगा, जो कि आपका 100 ओम का रेजिस्टेंस है, जिसका कलर कोड है भूरा काला भूरा। तो ये आपको दो कंपोनेंट्स हैं, इन्हीं कंपोनेंट्स को मैं यूज करके आपको मैं यहाँ पे बताऊंगा। तो गाइस चलिए यहाँ पे मैं लाइन इन कर देता हूँ, फिर मैं आपको वोल्टेज पहले यहाँ पे चेक करा देता हूँ कि कितना वोल्टेज हमें यहाँ पे आउटपुट में मिल रहा है। तो चलिए मैं मल्टीमीटर को करता हूँ आपके सामने, और यहाँ पे डीसी रेंज में मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ 20 के रेंज में, और फिर मैं यहाँ पे वोल्टेज चेक कर लेता हूँ। तो गाइज यहाँ पे मैं माइनस माइनस प्रॉब में और प्लस का प्लस प्रॉब में मैं यहाँ पे टच करता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं 5.3 वोल्ट यहाँ पे मिल रहा है। तो यहाँ पे 5 वोल्ट के करीब आपको मिलना चाहिए। अगर आपका 5 वोल्ट मिलता है तो आपको करेक्ट 4.2 वोल्ट यहाँ पे आउटपुट में दे देगा। तो यहाँ पे आपको कनेक्शन कैसे करना है चलिए उसको हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैं वायर को पहले करता हूँ साइड में और फिर मैं आपको बताता हूँ कि कैसे कनेक्शन करना है। तो यहाँ पे आपको डायोड ले लेना है और ये आपका जो रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है इसको भी आपको ले लेना है। उसके बाद में ये जो आपका डायोड का ऊपर वाला भाग होता है, ये वाइट वाला जो मार्क बना होता है यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे वाइट वाले मार्क पे आपको इस रेजिस्टेंस को सोल्डरिंग कर लेना है। तो चलिए मैं सोल्डरिंग कर लेता हूँ, तभी आपका वीडियो थोड़ा फास्ट करता हूँ ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये सोल्डरिंग हो चुका है बहुत ही अच्छा तरीका से, और यहाँ पे डायरेक्शन भी आप शायद देख रहे होंगे। तो यहाँ पे आपको भी इसी तरह का सोल्डरिंग कर लेना है। उसके बाद में आपका वायर का कनेक्शन किस तरह करना है ये जान लेते हैं। तो यहाँ पे आपको माइनस और प्लस को ध्यान में रखते हुए और जो आपका ये प्लस वाला सिरा है आपका डायोड पे लगाना है। उसके बाद में यहाँ पे माइनस वाला सिरा को यहाँ रेजिस्टेंस पे लगा लेना है। तो चलिए यहाँ पे मैं लगा लेता हूँ। उसके बाद में यहाँ पे देख सकते हैं किस तरह का कनेक्शन हुआ है और यहाँ पे देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे मैं वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे प्लस सिरा आपको टच करना है और ये वाला माइनस सिरा, तो यहाँ से आपको आउटपुट मिलेगा। तो यहाँ पे 4.5 के करीब मिल रहा है। अगर यहाँ पे हमारा 5 वोल्ट मिलता, मतलब इधर चार्जर से आउट करता 5 वोल्ट, तो यहाँ पे 4.2 आउट यहाँ से मिलता हमें। तो यहाँ पे 5.3 था, इसीलिए यहाँ पे फाइव फोर पॉइंट फाइव मिल रहा है। तो अगर आपका 5 वोल्ट आउट करता है चार्जर से तो आपका करेक्टली 4.2 मिलता है। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया। तो ये जो आपका बैटरी दिखाई दे रहा है यहाँ पे, ये सोलर वाला बैटरी है जो आप देख सकते हैं, 3.2 वोल्ट का बैटरी है, लिथियम आयन। तो इसको चार्ज करने के लिए बेटर चार्जर है, इससे आप चार्ज कर सकते हैं। और आपका मोबाइल चार्ज, मोबाइल बैटरी का बात रहा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 3.7 वोल्ट का ये बैटरी होता है। इसको चार्ज करने के लिए आपको 4.2 वोल्ट यहाँ पे चाहिए होता है, जो आपका यहाँ पे लिखा हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो गाइज इस चार्जर से आप निधड़क इस बैटरी को और मोबाइल वाले बैटरी को चार्ज कर सकते हैं। आपको फूलने का कोई भी चांस नहीं रहेगा, आपका अच्छा से चार्ज होगा, अच्छा से चलेगा। अगर आपका फिर भी कोई क्वेश्चन होता है, कोई प्रॉब्लम होता है तो कमेंट कीजिए, मैं आपका कमेंट कर रिप्लाई करने का पूरा कोशिश करूंगा। आज के इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना, अपने दोस्तों पास शेयर करना और इसी तरह का वीडियो पाते रहना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।